हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush और बात करेंगे दोस्तों इस वीडियो में सारे आईपीओ और ग्रे मार्केट के बारे में, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट वो है Premier Energies का IPO. जी हाँ, Premier Energies का IPO आपको पता ही है, आज दोस्तों इस इशू का आखिरी दिन है और अभी कुछ ही घंटे बचे हुए हैं जब आप इस इशू में चाहे तो लगा सकते हैं और फिर ये IPO जाकर क्लोज हो जाएगा। एक रुपये की फेस वैल्यू है, करीबन 427 से 450 का प्राइस बैंड है। 33 शेयर्स का लॉट साइज है, कुल मिलाकर 2830 करोड़ का ये इशू है, जिसमें से 1291 करोड़ का है फ्रेश इशू और रिमेनिंग है ऑफर फॉर सेल करीबन 1539 करोड़ का। इसमें कंपनी ने अपने एम्प्लॉयज़ के लिए डिस्काउंट रख रखा है ट्वेंटी टू रुपीज़ पर शेयर का और B S E N S E दोनों पर हमको लिस्ट भी होता हुआ दिखेगा। सबसे इंपॉर्टेंट बात जो है दोस्तों सब्सक्रिप्शन के रिलेटेड, तो देखिए सब्सक्रिप्शन तो बहुत धमाकेदार इस इशू में आ रहा है। क्यूआईबी कैटेगरी ने अभी तक 75 टाइम्स, जी हाँ 75 टाइम्स क्यूआईबी कैटेगरी ने इस इशू को भर दिया है। कुल मिलाकर आप देख सकते हैं क्यूआईबीज ने अभी तक 42,467 करोड़ के आसपास लगाए हैं। देखिए मेजरली क्यूआईबी का पैसा 345 तक हमको आता हुआ नजर आ जाता है, राइट। इसके बाद बहुत ज़्यादा नहीं आता है, आता है थोड़ा बहुत, लेकिन हाँ मेजरली पता चल जाता है कि क्यूआईबी का कितना पैसा आ चुका है। तो अभी जितना पैसा आया है, अभी मैं कह सकता हूँ कि एक घंटा डेढ़ घंटा और बचा हुआ है, तो यहाँ से नो डाउट दोस्तों इशू को सब्सक्रिप्शन और भी मिलता हुआ नज़र आएगा, इसमें कोई डाउट नहीं है। बट एक बात साफ है कि क्यूआईबीज इस इशू के अंदर भर भर के पैसा जो है वो लगाते हुए दिख रहे हैं। करीबन forty two thousand four hundred sixty seven crore already apply कर दिया गया है। इसके अलावा H N I category forty four times के आसपास भर चुकी है, यानी एच एन आई ने भी इस इशू के अंदर क्लोज टू 19,000 करोड़ के आसपास लगा दिया है। इसमें मेजोरिटी ऑफ the पैसा है, ऑब्वियसली बात है, बिग एच एन आई की तरफ से हमको आता हुआ नजर आ रहा है। Small H N I category almost thirty one point four time subscribe हुई, तो बिग एच एन आई आप देख सकते हैं 51 पहुंच चुका है। बट एक बात ध्यान रखिएगा, बिग एच एन आई को सब्सक्रिप्शन इस तरीके से देखिए कि आप 50 अगर टाइम सब्सक्राइब हो तो उसको 5 से डिवाइड करना है, जितना भी सब्सक्रिप्शन आया तो उसको 5 से डिवाइड कर दीजिए, यानी यहाँ पर 10 में से एक का चांस अभी करंटली बनता हुआ नजर आ रहा है। तो अगर आप बिग एच एन आई में लगाने का सोच रहे हैं तो अभी आपको बता दिया मोटा मोटी कि आपका कितना IPO होने का चांसेस है। अदरवाइज हम बात करेंगे आज पाँच वाले वीडियो में। रिटेल कैटेगरी कुल मिलाकर six point four zero times के आसपास सब्सक्राइब हो चुकी है। अब रिटेल कह सकते हैं दोस्तों कुल मिलाकर छः हज़ार करोड़ के आसपास आ चुका है। ये बात ध्यान रखिए, कल भी आपको मैंने बताया था कि रिटेल के अंदर मेजरली पैसा जो है वो चार हज़ार करोड़ के आसपास आता है, चार से पाँच हज़ार करोड़ मैक्स टू मैक्स, लेकिन यहाँ पर देखिए छः हज़ार करोड़ तक पहुँच चुका है। तो आप समझ सकते हैं पैसा जो है वो बढ़ता हुआ दिख रहा है। टोटल मिलाकर थर्टी फोर टाइम्स यानी कंपनी को अभी तक 67,000 करोड़ रुपीस के आसपास रिसीव हो चुके हैं। देखने ये वाली बात है कि क्या ये कंपनी को 1 लाख करोड़ रुपए रिसीव होंगे या फिर नहीं होंगे, ये देखने वाली बात होगी। बट रिस्पॉन्स अपने आप में कंपनी को बहुत धमाकेदार मिल रहा है सारी कैटेगरीज से। और मेरी तरफ से देखिए ये इशू में डेफिनेटली एक ही बात है, वो है दोस्तों अप्लाई। मैं अप्लाई करा है और अगर आपको अप्लाई करना है तो डेफिनेटली फाइनेंशियल एडवाइजर से कंसल्ट करें, बट मेरा व्यू जो है वो आपको मैंने बता दिया है।
दोस्तों अगला इशू आता है Bazaar Style Retail. जी हाँ, Bazaar Style Retail का IPO भी ओपन होने वाला है कब से? 30 अगस्त से 3 सितंबर के बीच में। पाँच रुपये की फेस वैल्यू है, करीबन 370 से 389 का प्राइस बैंड है, 38 शेयर्स का लॉट साइज है। कुल मिलाकर दोस्तों 834 करोड़ का ये इशू है, जिसमें से 148 करोड़ का है फ्रेश इशू और रिमेनिंग है ऑफर फॉर सेल 686 करोड़ का। ये बात ध्यान रखिएगा दोस्तों, Bazaar Style Retail की आज एंकर बुक हमको आती हुई दिखेगी, तो ये देखने वाली बात होगी कि इसमें किस तरीके के एंकर इन्वेस्टर्स आते हैं, यानी कौन से नाम आते हैं, बड़े नाम आते हैं या फिर ज़्यादा बड़े नाम नहीं आते हैं। बाकी इंप्लॉयज़ के लिए डिस्काउंट है थर्टी फाइव रुपीज़ पर शेयर और B S E N S E जैसे पे लिस्ट होने वाला है। तो let's see यहाँ पर किस, किस तरीके की एंकर बुक निकल कर आती है। फिर आता है दोस्तों Ecos Mobility IPO जो ओपन हो चुका है ऑलरेडी। अभी याद रखिएगा सेकेंड डे है और कल आखिरी दिन है इस इशू का भी। 30 अगस्त को क्लोज होगा। दो रुपये की फेस वैल्यू है, 318 से 334 का प्राइस बैंड है, 44 शेयर्स का लॉट साइज है, कुल मिलाकर 601 करोड़ का इशू है। पूरा का पूरा ऑफर फॉर सेल है और B S E N S E दोनों पर हमको ये लिस्ट होता हुआ नजर आने वाला है। बाकी अभी तक दोस्तों क्यू आई पी कैटेगरी का तो उतना कोई खास पैसा निकल कर नहीं आया है, but H N I category close to 20 times के आसपास सब्सक्राइब हो चुकी है। कुल मिलाकर one thousand seven hundred forty three crore के आसपास दोस्तों यहाँ पर एच एन आईज ने पैसा लगा दिया है। अगर इसमें बात करते हैं तो बिग एच एन आईज ने almost eighteen point five nine times and small H N Is ने twenty point eight one times. तो रिटेल कैटेगरी भी दोस्तों 8 गुना तक सब्सक्राइब होती हुई दिख चुकी नहीं है, रिटेल में भी अच्छा पैसा आ रहा है। कुल मिलाकर 8 टाइम्स के आसपास ये इशू सब्सक्राइब हो चुका है। ये बात ध्यान रखिएगा, आप Premier Energies IPO का पैसा इस IPO में यूज़ नहीं कर पाएंगे। ये आपको मैंने पहले बता दिया था कि Premier Energies का जो पैसा है वो बेसिकली इस इशू में यूज़ नहीं हो पाएगा और अगर आपको IPO में लगाना है तो डेफिनेटली आपको फिर फंड्स की व्यवस्था करनी पड़ेगी। तो ये बात ध्यान रखिएगा कि Premier Energies का पैसा इधर यूज़ नहीं होगा। नेक्स्ट दोस्तों IPO आता है Gala Precision इंजीनियरिंग। ये भी एक मेन बोर्ड IPO जो सेकंड ऑफ सितंबर से फोर्थ ऑफ सितंबर तक ओपन होगा। दस रुपये की फेस वैल्यू है, करीबन 503 से 529 का प्राइस बैंड है, 28 शेयर्स का लॉट साइज है, कुल मिलाकर 168 करोड़ का इशू है। इसमें से 135 करोड़ का है fresh issue and the rest is offer for sale, करीबन 32.59 करोड़ का। इसमें दोस्तों लिस्ट होगा B S E N S E दोनों के ऊपर। देखते हैं कितना यहाँ पर बढ़िया कर पाता है ये इशू। अब दोस्तों बात करते हैं बाकी IPO जो ग्रे मार्केट पर। देखिए Bajaj Housing Finance की ग्रे मार्केट चल रही है 41 रुपीज़। बहुत ज़्यादा देखिए यहाँ पर खबर चल रही है कि दोस्तों अगले 2 से 5 दिनों के अंदर ये जो कंपनी है वो अपनी आर एच पी फाइल कर सकती है। जी हाँ, आर एच पी फाइल करने का मतलब क्या है कि यहाँ पर कोई भी Shareholder Quota का फ़ायदा फिर नहीं उठा पाए उठा पाएगा अगर आर एच पी फाइल हो जाती है और उसके बाद आप शेयर खरीदते हैं। तो बिल्कुल ध्यान रखिएगा कि आर एच पी फाइल होने वाली है। तो Bajaj Housing Finance के अगर आपको Shareholder Quota में पार्टिसिपेशन करना है तो बजाज फाइनेंस एंड बजाज फिनसर्व इन दोनों आईपीओज में से कोई एक खरीदना इंपॉर्टेंट है। आप दोनों खरीद सकते हैं तो बहुत ही बढ़िया है, बट हाँ अभी तो एक भी अगर खरीदेंगे तो इंपॉर्टेंट रहने वाला है। Let's see, ज़रूरी नहीं है कि दोस्तों आर एच पी में निकल कर आए Shareholder Quota, but expectations तो है।
Then अगला IPO आता है एक्सेलेंट वायर्स। ये एक N S E S M E issue है जो नाइन्टी रुपीज़ के प्राइस के साथ आया है। कोई भी ग्रे मार्केट नहीं है, करीबन बारह तेरह करोड़ का इशू है। इलेवेंथ ऑफ सितंबर से थर्टीन ऑफ सितंबर तक ये इशू ओपन रहेगा। अगला दोस्तों इशू आता है नमो ई वेस्ट मैनेजमेंट, एक N S E S M E issue जो एटी फाइव रुपीज़ के प्राइस के साथ आया है। फिफ्टी वन करोड़ का इशू का साइज़ है, यानी आप समझ सकते हैं इशू का साइज़ बड़ा है। बट फोर्थ ऑफ सितंबर से सिक्स ऑफ सितंबर तक ये इशू ओपन रहेगा, कोई अभी तक ग्रे मार्केट स्टार्ट नहीं हुई है। Then अगला आता है मैच कॉन्फ्रेंसेस एंड इवेंट्स। जी हाँ, एक B S E S M E issue है जो टू ट्वेंटी फाइव के प्राइस के साथ आया है। चार सितंबर से छः सितंबर के बीच में इशू ओपन होगा। वन ट्वेंटी फाइव करोड़ का इशू का साइज़ है, तो देखते हैं कितना बढ़िया कर पाता है। Then आता है गाला प्रिसिजन इंजीनियरिंग, अभी तक कोई ग्रे मार्केट में एक्टिविटी देखने को नहीं मिल रही है। Then आता है जी एम ग्लोबल फूड्स, एक N S E S M E issue जो सिक्सटी वन रुपीज़ के प्राइस बैंड के साथ आया है। कोई भी ग्रे मार्केट नहीं है, but eighty one point nine four crore का इशू का साइज़ है। सेकंड सितंबर से फोर्थ ऑफ सितंबर तक ये भी इशू ओपन रहेगा। लग रहा आता है दोस्तों अर्चित न्यू वुड IPO. ये बात इस IPO के बारे में ध्यान रखिएगा, इस IPO को हाल फिलहाल के लिए जी हाँ कैंसिल कर दिया गया है। मतलब अभी ये इशू नहीं आता हुआ नज़र आने वाला है because company के रिलेटेड कुछ दिक्कतें हैं जो यहाँ पर दिक्कतें या फिर कह सकते हैं डाउट्स हैं जो बेसिकली सॉल्व करने की कोशिश की जा रही है। तो अभी अर्चित न्यू वुड IPO नहीं आ रहा है। Then अगला दोस्तों इशू आता है Bazaar Style Retail का। ग्रे मार्केट आप देख सकते हैं thirty three point four two percent है, थोड़ी सी नीचे ज़रूर आती हुई नजर आई है। Then अगला आता है बॉस पैकेजिंग एंड सॉल्यूशंस, एक N S S M issue जो तीस अगस्त से तीन सितंबर तक हमको ओपन होता हुआ नजर आएगा। सिक्सटी सिक्स रुपीज़ का प्राइस बैंड है, बट अभी तक कोई ग्रे मार्केट इसकी स्टार्ट नहीं हुई है। Then अगला दोस्तों इशू आता है ट्रैवल्स एंड रेंटल्स, एक B S C S M issue जो आज से ओपन हुआ है और सेकंड ऑफ सितंबर तक ओपन रहेगा। फोर्टी रुपीज़ का प्राइस बैंड है तो फोर्टीन रुपीज़ की ग्रे मार्केट यानी almost thirty five percent, two point four nine times ये इशू सब्सक्राइब हो चुका है। आयरन कंपोजिट, एक N S C S M issue जो ओपन हो चुका था ट्वेंटी एट्थ को, आज सेकंड डे है, अभी तक चार गुना सब्सक्राइब हो चुका है। फिफ्टी सिक्स करोड़ का इशू का साइज़ है, बट कोई भी ग्रे मार्केट नहीं है। तो अगला आता है दोस्तों पैरामीट्रिक टेक्नोलॉजीज, एक N S C S M issue जो एक सौ दस रुपये के प्राइस उनके साथ आया है, कोई भी ग्रे मार्केट नहीं है। Thirty three point eight four crore का इशू का साइज़ है और ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ अगस्त से ये ओपन हो चुका था, याद रखिएगा कल आखिरी दिन है। Then दोस्तों अगला इशू आता है जिसका नाम है Ecos Mobility. ग्रे मार्केट में थोड़ी सी गिरावट जरूर आई है Ecos Mobility के, करीबन फोर्टी एट परसेंट के आसपास प्रीमियम है, बट ठीक है अभी स्टेबल थोड़ा सा दिख रहा है। Then अगला आता है दोस्तों इंडियन फॉस्फेट, एक N S S M issue जो आज क्लोज होने वाला है, करीबन हंड्रेड करोड़ सॉरी हंड्रेड परसेंट का इसका प्रीमियम है और hundred and sixty eight time subscribe भी हो चुका है। तो बिल्कुल इस इशू का आखिरी दिन है आज ट्वेंटी नाइन्थ को, तो देखते हैं कितना बढ़िया कर पाता है। Then अगला आता है जय बी लेमिनेशंस, ये इशू का भी दोस्तों आखिरी दिन है आज, करीबन एटी नाइन करोड़ का इशू का साइज़ है और अभी तक फिफ्टी सिक्स टाइम्स के आसपास सब्सक्राइब हो चुका है, सिक्सटी वन परसेंट का प्रीमियम है, देखते हैं कितना बढ़िया कर पाता है। Then अगला दोस्तों इशू आता है Premier Energies, grey market eighty four eighty five percent के आसपास चल रही है, अभी भी शानदार है और सब्सक्रिप्शन आप देख रहे हैं कितना शानदार निकल कर आ रहा है, तो देखते हैं कितना टोटल सब्सक्राइब होता है, हम बात करेंगे पाँच बजे। Then अगला दोस्तों इशू आता है वी डील सिस्टम, एक N S C S M issue जो आज क्लोज होगा, करीबन बाईस तेईस परसेंट का प्रीमियम है और इसकी क्लोजिंग हो जाएगी आज। अभी तक थर्टी सेवन टाइम सब्सक्राइब हुआ है। Then आता है दोस्तों रैपिड मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक्स, एक B S C S M issue जिसकी grey market only eleven twelve percent के आसपास करंटली चल रही है। अलॉटमेंट हो चुका है और लिस्टिंग होगी कल। बाकी दोस्तों आज एक लिस्टिंग हुई जो एस एम ई में हुई और बहुत इंटरेस्टिंग हुई, नाम है रिसोर्स ऑटोमोबाइल। जी हाँ, इसके बारे में आपने काफ़ी सुना होगा। नब्बे परसेंट का प्रीमियम था, बट लिस्टिंग कहाँ पे हुई है? प्राइस जहाँ पे प्राइस बैंड था वहाँ पर, जी हाँ, पार पर कोई अच्छी लिस्टिंग देखने को नहीं मिली। मैं इसलिए कहता हूँ कि देखिए एस एम ई इसके अंदर बहुत सोच समझ के लगाइए। ग्रे मार्केट दिख रही है तो उसको आग बंद करके भरोसा ना करें, देख कर लगाएं, समझ कर लगाएं, पढ़ कर लगाएं, सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था। होपफुली आपको वीडियो बढ़िया लगा होगा। अगर लगा तो लाइक कर देना, चैनल से पहली बार जुड़ो सब्सक्राइब कर देना। Thank you friends for watching this video.